Hey guys, welcome back to my channel. मेरा नाम है आशीष। तो भाई इस वक्त हूं मैं Nissan magnite के टॉप वेरिएंट के अंदर। ये है Nissan magnite का CVT XV premium variant. तो आज इस वीडियो के थ्रू मैं आपको इस गाड़ी के टॉप 20 फीचर्स बताने जा रहा हूं। तो अगर आप इस गाड़ी को लेने का प्लान कर रहे हैं या ऑलरेडी गाड़ी ले चुके हैं तो ये वीडियो आपके लिए काफ़ी हेल्पफुल हो सकती है। तो हो सकता है काफ़ी सारे फीचर्स आप ऑलरेडी जानते हो, बट कुछ फीचर्स हो सकता है आपको नहीं भी मालूम होंगे जो इस वीडियो के थ्रू मैं कैप्चर करने वाला हूं। तो भाई अगर आपको ये वीडियो अच्छी लगेगी और कोई भी एक फीचर आपको पसंद आता है तो एक थम्स अप ज़रूर दे देना यार, and do subscribe my channel. तो चलिए without wasting time let's start the video. तो magnite के अगर सबसे पहले फीचर की बात करें तो इसके अंदर आपको एंटी पिंच विंडो का फीचर मिल जाता है। तो जब आपकी विंडो नीचे होती है और आप अगर विंडो को ऊपर करते हैं और गलती से आपका हाथ वगैरह इसमें आ जाता है तो इसमें एंटी पिंच फीचर है, तो विंडो ऑटोमेटिकली जो है नीचे की तरफ आपकी मूव हो जाती है। तो ये काफ़ी यूजफुल रहता है जब छोटे बच्चों के साथ ड्राइव कर रहे हो और गलती से उनका अगर हाथ वगैरह आ जाए तो ऐसे में काफ़ी यूजफुल रह सकता है ये फीचर। magnite का अगला फीचर अगेन इसकी पावर विंडो से रिलेटेड है। तो अभी आप देख सकते हैं गाड़ी जो है कंप्लीटली ऑफ है। ऐसे में जो है आपकी गाड़ी का जो मिरर है specially at the driver side, ये जो है काम करेगा। तो ये देखिए अभी गाड़ी को बंद हुए ऑलमोस्ट एक मिनट से ज़्यादा हो चुका है, बट तब भी जो इसकी पावर विंडोज़ हैं वो काम कर सकती हैं। ये देखिए, तो ये तब तक काम करेगा जब तक आपका जो दरवाज़ा है उसको आप खोल नहीं देते, तब तक ये पावर विंडोज़ जो है काम करेगी अगर आपकी गाड़ी बंद भी है तो। तो एक बार मैं इसको अभी देखिए मैंने विंडो खोल दी और मैंने दरवाज़ा को अगर ओपन करा, उसके बाद अगर मैं इसको ऊपर करूंगा तो ये विंडो ऊपर नहीं होती है। तो ये देखिए विंडो ऊपर अब नहीं होगी। तो ये तब तक काम करता है जब तक जो है आपकी गाड़ी का दरवाज़ा खुलता नहीं है, चाहे गाड़ी बंद भी क्यों ना हो। Nissan magnite के नेक्स्ट फीचर की अगर बात करी जाए तो ये गाड़ी की सेफ्टी से रिलेटेड है। तो काफ़ी बार कैसा होता है कि जो नए ड्राइवर होते हैं वो जब गाड़ी की सीट पे बैठते हैं तो कभी उनसे जो है इसकी लाइट वगैरह जो है ऑन रह जाती है। यहाँ पर आप देख सकते हैं ग्रीन कलर का आइकन यहाँ पर बना हुआ है, तो इसकी जो लाइट है वो ऑन हो रखी है इस टाइम पे। और ऐसे में अगर आप अपनी गाड़ी का दरवाज़ा खोलेंगे तो गाड़ी जो है बीप करती है, तो आपको एक अलार्म देती है कि गाड़ी का जो लाइट है वो ऑन है, तो उसको बंद कर लें ताकि आपकी बैटरी ना ड्रेन हो। तो मैं आपको एक बार दिखाता हूँ इसको अनलॉक करके।
तो ये देखिए इस तरह से आपको बीप आती है जो कि आपको नोटिफाई करती है कि इसकी जो है लाइट ऑन है, तो उसको बंद कर लें before you move out. Nissan Magnite का जो अगला फीचर है वो इसके ट्रैक्शन कंट्रोल से रिलेटेड है। तो इस सेगमेंट की कुछ गाड़ियों में ट्रैक्शन कंट्रोल का अलग से बटन नहीं दिया होता, लाइक नेक्सॉन, तो उसमें बाय डिफॉल्ट ट्रैक्शन कंट्रोल आपका ऑन ही रहता है। बट मैग्नाइट के टॉप वेरिएंट में आपको traction control on and off करने का बटन मिल जाता है। तो बेसिकली इसका फायदा ये रहता है कि जब आप गाड़ी को सडन एक्सेलरेट करते हैं तो काफी बार जो है टायर स्पिन होता है। बेसिकली वो ट्रैक्शन कंट्रोल का फायदा ये रहता है कि वो जहां पे ज्यादा टायर में पावर जा रही है तो उसको रेगुलेट करे और वो इक्वल अमाउंट से गाड़ी जो है आगे मूव हो, ठीक है। बट अगर आप रेसिंग कर रहे हैं, ड्रैग रेस कर रहे हैं और आपको सडन एक्सेलरेशन चाहिए तो आप ट्रैक्शन कंट्रोल को ऑफ कर सकते हैं, तो आपका व्हील स्पिन जो है वो कम से कम होगा और आपको अच्छी ग्रिप मिल जाएगी टू मूव फॉरवर्ड। अब Nissan magnite ही एक ऐसी गाड़ी है इस सेगमेंट की जिसमें आपको 360 डिग्री कैमरा मिल जाता है। तो यहाँ पर आप देख सकते हैं कि आपको कंप्लीट 360 व्यू मिलता है अपनी गाड़ी के अंदर, because इसमें आगे भी कैमरा दिया हुआ है, पीछे भी कैमरा दिया हुआ है और दोनों तरफ जो है वहां पर भी आपको कैमरा मिल जाता है आपके ORVM के नीचे। तो ऐसे में काफ़ी ये बेनिफिशियल रहता है ये वाला फीचर, जहां पे आप जो है 360 पूरा व्यू ले सकते हैं गाड़ी का। तो स्पेशली जो नए ड्राइवर्स हैं उनको ये काफ़ी यूजफुल रहने वाला है ये वाला फीचर। काफ़ी लोग ऑलरेडी जानते होंगे जो लोग मैग्नाइट परचेज करने का प्लान कर रहे हैं या ऑलरेडी ले चुके हैं कि इस सेगमेंट में केवल मैग्नाइट ही एक ऐसी गाड़ी है जिसके अंदर आपको अभी Android Auto and Apple CarPlay wireless मिल जाता है। मतलब आपको अपने फ़ोन को वायर से कनेक्ट करने की ज़रूरत नहीं है, जो कि काफ़ी you know irritating रहता है समटाइम्स कि आपको वायर से कनेक्ट करना पड़ता है। तो ऐसे में ये एडवांस फीचर है, कोई भी गाड़ी इस सेगमेंट में आपको ये फीचर नहीं दे रही है और ना ही शायद इससे ऊपर के सेगमेंट वाली गाड़ियां भी आपको ये फीचर दे रही है। तो Nissan magnite एक ऐसी गाड़ी है जिसके अंदर Android Auto and Apple CarPlay आप वायरलेसली चला सकते हैं। बाकी गाड़ियों में आपने देखा होगा जो गाड़ी का सेंट्रल लॉकिंग होती है उसका जो लॉक होता है वो अक्सर दरवाजों पे दिया होता है, या तो यहाँ पर दिया होता है या तो यहाँ पर दिया होता है। बट मैग्नाइट एक ऐसी गाड़ी है जहां पर आपको ये सेंट्रल लॉकिंग का बटन यहाँ पे मिलता है, एकदम सेंटर कंसोल के नीचे। तो यहाँ पर आप ये बटन देख सकते हैं। तो इसको जब आप प्रेस करते हैं तो गाड़ी आपकी जो है अनलॉक हो जाती है और वापस उसी बटन को प्रेस करने में गाड़ी यहाँ से लॉक भी हो जाती है।
तो ये काफ़ी अच्छा फीचर है, कन्वीनियंट रहता है। यहाँ से आपको पीछे की ओर ऐसे मुड़ के अनलॉक करने की ज़रूरत नहीं है, तो ये काफ़ी you know unsatisfied रहती है फीलिंग, बट यहाँ से जो है आप uh, इस गाड़ी के डोर्स को लॉक एंड अनलॉक कर सकते हैं। Nissan magnite का जो अगला फीचर है वो काफ़ी लोग नहीं जानते और वो अगेन इसकी सेंट्रल लॉकिंग से रिलेटेड है। तो आपको मालूम होगा कि जब आप गाड़ी एक सर्टेन स्पीड पे गाड़ी को लेकर जाते हैं, 10 की या 15 की स्पीड पे लेके जाते हैं, तो आपके जो गाड़ी के दरवाजे हैं वो ऑटोमेटिकली लॉक हो जाते हैं। बट अगर आप चाहते हैं कि इन दरवाज़ों को ऑटोमेटिकली लॉक ये ना हो तो आप उसको चाहें तो डीएक्टिवेट भी कर सकते हैं। वो आपको कैसे करना है वो मैं आपको बताता हूँ। तो सबसे पहले तो आपको अपनी गाड़ी स्टार्ट कर लेनी है। तो जब आप अपनी गाड़ी स्टार्ट कर लेंगे उसके बाद ये जो बटन है आपका सेंट्रल लॉकिंग का जो बटन है, आपको इसको प्रेस करके रखना है। तो यहाँ पे प्रेस करके रखेंगे तो इस तरह से देखिए ऑटो लॉक ऑफ का यहाँ पर ऑप्शन आ गया है आपकी स्क्रीन पर। तो इसका मतलब ये है कि जब आप गाड़ी एक सर्टेन स्पीड पे गाड़ी को लेकर जाएंगे तो आपकी गाड़ी के दरवाजे ऑटो लॉक नहीं होंगे। आप मैनुअली चाहें तो कर सकते हैं। और इसी ऑप्शन को डीएक्टिवेट करने के लिए आपको इसी बटन को जो है दबा के रखना है और उसके बाद आपके जो ऑटो लॉक्स हैं वो दोबारा से एक्टिवेट हो जाएंगे। तो इस तरह से आप इस फीचर को एक्टिवेट या डीएक्टिवेट कर सकते हैं अपनी रिक्वायरमेंट के हिसाब से। तो Nissan magnite का जो अगला फीचर है वो इसकी की से रिलेटेड है। तो यहाँ पर आप देख सकते हैं आपको एक स्मार्ट की मिलती है। तो ऐसे में आप स्मार्ट की को अपनी पॉकेट में रख के यहाँ पे सेंसर बटन को दबा के गाड़ी में आप एंट्री ले सकते हैं। इस तरह से आपका दरवाज़ा खुल जाएगा। बट अगर आपकी गाड़ी की जो रिमोट की बैटरी है वो डाउन हो रखी है तो आप गाड़ी में एंट्री कैसे करेंगे, तो वो मैं आपको बताता हूँ। तो यहाँ पर ये छोटा सा आप एक बटन देख रहे हैं, आपको इसको दबाना है। तो इस तरह से जो है इसकी मैनुअल की जो है आप बाहर निकाल सकते हैं। उसके बाद आप यहाँ पर इसमें डालकर गाड़ी में एंट्री ले सकते हैं। अब ये तो काफ़ियों को मालूम होगा कि इस तरह से जो है गाड़ी में आप एंट्री ले सकते हैं with the help of manual key. But अगर आपकी स्मार्ट की की बैटरी ही डाउन है तो आप गाड़ी को स्टार्ट कैसे करेंगे, ये काफ़ी लोग नहीं जानते, तो वो मैं आपको बताता हूं। तो आप मैनुअल की का एंट्री, मैनुअल की को यूज़ करके गाड़ी में आपने एंट्री ले ली है। ऐसे में गाड़ी को स्टार्ट करने के तरीके हैं दो, वो मैं आपको बताता हूं। तो आपकी ये जो ये जो की है, भले इसके अंदर बैटरी ख़त्म हो गई हो, आपको क्या करना है, यहाँ पर आप एक स्लॉट देख रहे होंगे जहाँ पे आप अपना गिलास वगैरह रखते हैं। तो यहाँ पर एक की का साइन बना हुआ है, यहाँ पर आप देख सकते हैं छोटा सा। तो या तो आपको की यहाँ पर रखनी है, इस तरह से की रखनी है, उसके बाद आप स्टार्ट स्टॉप का बटन दबाएंगे तो आपकी गाड़ी स्टार्ट हो जाएगी।
या फिर आपको स्टार्ट स्टॉप बटन पे इस तरह से अपनी की को दबा के रखना है, मतलब इसी की से आपको स्टार्ट स्टॉप का बटन दबाना है, तो भी आपकी जो है गाड़ी है वो स्टार्ट हो जाएगी। तो ये दो तरीके हैं जिससे कि आप अपनी गाड़ी को स्टार्ट कर सकते हैं अगर आपकी की की जो बैटरी है वो डाउन हो चुकी है तो। तो जैसे कि आप लोग जानते हैं कि Nissan magnite के अंदर आपको ऑलरेडी काफ़ी अच्छा खासा बूट स्पेस देखने को मिल जाता है। तो एक बार मैं आपको खोल के भी दिखा देता हूँ। तो यहाँ पर आप देख सकते हैं Nissan magnite के अंदर आपको काफ़ी डीप जो है 336 लीटर का बूट स्पेस यहाँ पर देखने को मिलता है। बट अगर आपके पास ज़्यादा सामान है या कोई छोटी साइकिल वगैरह रखनी है या मिनी फ्रिज वगैरह आपको रखना है तो आप कैसे रखेंगे? तो Nissan magnite के टॉप वेरिएंट में आपको 60-40 का स्प्लिट मिल जाता है। तो आप चाहें तो अपनी गाड़ी की सीट्स को नीचे गिराकर इसके बूट को और ज़्यादा बढ़ा सकते हैं। तो एक बार मैं आपको करके दिखाता हूँ कि आपको ओवरऑल कितना स्पेस इसमें देखने को मिलता है। तो यहाँ से जो है गाड़ी की सीट्स को आप इस तरह से नीचे गिरा सकते हैं। तो ये देखिए इस तरह से जो है आपको ओवरऑल विजिबिलिटी यहाँ पे मिलती है और इतना अच्छा खासा आपको स्पेस मिल जाता है। अगर आप लॉन्ग जर्नीज पे भी जा रहे हैं तो यहाँ पर आप थोड़े से गद्दे वगैरह डाल के एक तरह से बेड बना सकते हैं और अगर ज़्यादा सामान कैरी करना है तो वो भी जो है आप बिना किसी दिक्कत के आराम से कैरी कर सकते हैं। मिनी फ्रिज या मिनी से भी ज़्यादा बड़ा फ्रिज, मतलब साढ़े तीन सौ लीटर का फ्रिज या कूलर वगैरह आराम से जो है आप यहाँ पर गाड़ी में कैरी कर सकते हैं। अब Nissan magnite के बूट स्पेस की ही बात करी जाए तो यहाँ पर कुछ ऐसी छोटी छोटी चीज़ें दी हुई हैं जो कि काफ़ी यूज़फुल हो सकती हैं आपके लिए। तो यहाँ पर आप इस तरह से देख सकते हैं, यहाँ पर आपको हुक्स मिल जाते हैं सामान वगैरह टांगने के लिए और ये आपको दोनों ही साइड पर दिए हुए हैं। तो आप अपना छोटा मोटा सामान जैसे आप चाहते नहीं हैं उनको नीचे रखना तो आप वो यहाँ पर कैरी कर सकते हैं। तो ये है तो बाकी वैसे छोटी सी चीज़ बट काफ़ी यूज़फुल रहती है अगर आपकी रिक्वायरमेंट उस तरह से है तो। Nissan magnite का जो अगला फीचर है वो कुछ ऐसा फीचर है जो आपको डेफिनेटली मालूम होना चाहिए अगर आप इस गाड़ी का सीवीटी वेरिएंट खरीद रहे हैं तो। तो गियर बॉक्स पे अगर आप यहाँ पर देखेंगे तो नीचे की ओर आपको एक छोटा सा बटन देखने को मिल जाता है। तो ऑल्दो यहाँ पर कुछ लिखा नहीं है कि ये बटन किस लिए है, यहाँ पर आप देख सकते हैं कुछ लिखा नहीं है, बट मैं आपको बता दूं ये आपका जो बटन है ये स्पोर्ट्स मोड का बटन है। तो जब आप इस बटन को प्रेस करते हैं तो देखिए मैं प्रेस करूंगा तो यहाँ पर ऊपर ग्रीन कलर से स्पोर्ट लिखा हुआ आ गया है। तो बेसिकली इस बटन को दबाने के बाद और स्पोर्ट्स मोड में आने के बाद आपको बहुत ही शानदार इस गाड़ी का पिकअप मिल जाता है। तो आप चाहते हैं अच्छी माइलेज को निकालना तो आप इसको स्पोर्ट्स मोड को ऑफ कर दें, और अगर आपको अच्छी परफॉर्मेंस चाहिए गाड़ी से तो आप स्पोर्ट्स मोड को ऑन करके बेहतरीन परफॉर्मेंस का मज़ा उठा सकते हैं इस गाड़ी से।
magnite का जो अगला फीचर है वो काफ़ी बेहतरीन है, स्पेशली उन लोगों के लिए जो अपनी गाड़ी की जो ओवरऑल परफॉर्मेंस है उसको ट्रैक करना चाहते हैं। तो यहाँ पर अगर आप देखेंगे स्क्रीन पे तो आपको यहाँ पर ड्राइवन, ड्राइविंग इको का एक ऑप्शन मिल जाता है। तो जब आप इस पर क्लिक करते हैं तो आपको मालूम चलता है कि आपने एक्सेलरेशन कितना दिया है, एंटिसिपेशन आपका कितना है। तो आउट ऑफ फाइव आपको जो है यहाँ पे स्टार दिए जाते हैं। तो because क्योंकि ये जो है ये टेस्ट व्हीकल है तो यहाँ पर हर तरह से लोग इस गाड़ी को ड्राइव करते हैं, तो इसी वजह से जो है इसकी अगर आप ओवरऑल इसका स्टैट्स देखेंगे in terms of average consumption 7.9 kmpl दिखा रहा है, एवरेज स्पीड कितनी रही 17.3। तो ये सारा का सारा ट्रैक जो है आप इस गाड़ी में देख सकते हैं while going in the driving eco. तो ये काफ़ी बेहतरीन फीचर है, आप अपनी परफॉर्मेंस जो है गाड़ी की वो ट्रैक कर सकते हैं एक टच ऑफ बटन से ही। अब Nissan magnite का जो अगला फीचर है वो इसकी सेफ्टी से रिलेटेड है। तो जैसे ही आप अपनी गाड़ी को बंद करते हैं तो गाड़ी को बंद करने के बाद, लॉक करने के बाद ये जो इसका एंटी थेफ्ट फीचर है वो एक्टिवेट हो जाता है विद इन टेन सेकेंड्स। तो अगर ऐसे में कोई चोर वगैरह अगर कोई मैनुअल की से अगर गाड़ी को खोलने की कोशिश करता है तो क्या होता है वो मैं आपको दिखाता हूँ। तो देखिए ये मैनुअल की है और अब जो है इस गाड़ी को मैं यहाँ से खोलने की कोशिश करता हूँ। तो ये मैंने अनलॉक कर दिया। तो जैसे ही अब मैं गाड़ी के अंदर बैठूंगा तो गाड़ी ज़ोर से जो है अलार्म करेगी, ये देखिए। तो इस तरह से जो है गाड़ी ज़ोर से अलार्म देती है। तो ये काफ़ी यूज़फुल रहता है और ये एंटी थेफ्ट फीचर सभी गाड़ियों में नहीं आता, जो एक प्रीमियम सेगमेंट की गाड़ियाँ होती है उसी में ये ये जो फीचर है आपको मिलता है। तो Nissan magnite के अंदर है, which is very good. अब magnite का जो अगला फीचर है वो अगेन इसके एंटी थेफ्ट फीचर से रिलेटेड है। अब आपने गाड़ी जो है अपनी रिमोट से इसको लॉक करके आप चले गए, तो गाड़ी को मैंने फ़िलहाल लॉक कर दिया है और ऐसे में इसका एंटी थेफ्ट फीचर जो है विद इन टेन सेकेंड्स जो है एक्टिवेट हो जाता है। तो अब ऐसे में कोई चोर वगैरह अगर गाड़ी के शीशे को तोड़कर, अगर गाड़ी के शीशे को तोड़कर अगर गाड़ी में एंटर करने की कोशिश करता है और गाड़ी को अनलॉक करता है तो क्या होता है वो मैं आपको दिखाता हूँ। तो देखिए गाड़ी के शीशे को तोड़कर उसने अंदर से गाड़ी को अनलॉक किया और जैसे ही गाड़ी के अंदर वो बैठेगा तो गाड़ी ज़ोर से अलार्म देगी, ये देखिए। तो इस तरह से गाड़ी ज़ोर से अलार्म देती है। तो ये काफ़ी अच्छा फीचर है जो कि आपको Nissan magnite के अंदर मिल जाता है। Nissan magnite का जो अगला फीचर है वो अगेन इसकी सेफ्टी से रिलेटेड है। तो जैसे मैंने आपको पहले बताया था कि आप अपनी गाड़ी के जो चारों दरवाजे हैं वो यहाँ से लॉक या अनलॉक कर सकते हैं, बट क्योंकि ये इलेक्ट्रॉनिकली एडजस्टेबल है तो कभी खुदा ना खास्ता अगर गाड़ी का एक्सीडेंट हो जाए तो बैटरी के टर्मिनल्स वगैरह निकल जाते हैं।
तो ऐसे में अगर एक्सीडेंट हो जाए और ड्राइवर अपना केवल दरवाज़ा यहाँ से खोले, तो यहाँ से जैसे इसको दरवाजे को खोलते हैं तो अभी तो जो बाकी सारे दरवाजे हैं वो लॉक्ड ही हैं, पर जैसे ही यहाँ से इस दरवाजे को खोला जाएगा तो देखिए सारे जो डोर्स हैं वो ऑटोमेटिकली अनलॉक हो जाएंगे। ये देखिए, तो चारों दरवाजे अनलॉक हो जाते हैं। तो ये काफ़ी अच्छा सेफ्टी फीचर्स है, है तो काफ़ी छोटा सा, बट अगर इमरजेंसी हो तो उसमें ये काम आ सकता है। इस सेगमेंट में आने वाली केवल Nissan magnite ही एक ऐसी गाड़ी है जो इतने कम बजट में आपको टायर प्रेशर मॉनिटरिंग सिस्टम देती है। तो आपको कैसे चेक करना है कि आपकी गाड़ी के जो टायर्स में हवा है वो रिक्वायर्ड जितनी होनी चाहिए उतनी है, तो यहाँ पर आपको एक बटन दिया होता है। तो इस बटन को जब आप प्रेस करेंगे तो अलग-अलग इन्फॉर्मेशन जो है काफ़ी सुंदर एनिमेशन के थ्रू आप देख सकते हैं, जैसे कि फ्यूल इकोनॉमी यहाँ पर आ गया। इसके अलावा यहाँ पर आपका ड्राइवर कंप्यूटर, मतलब कितना ट्रिप हुआ, माइलेज कितनी आई, वो सब देख सकते हैं, कितने घंटे में कवर करा। और यहाँ पर लास्ट में आप टायर प्रेशर मॉनिटरिंग सिस्टम देख सकते हैं कि चारों टायर्स में अभी ओके आ रहा है, मतलब चारों टायर्स में आपकी जो हवा है वो बराबर है जितनी होनी चाहिए। अगर आप टायर प्रेशर को सेट या रीसेट करना चाहते हैं तो वो भी कर सकते हैं। उसके लिए आपको इस बटन को दबा के रखना पड़ेगा, बीच वाले बटन को आप रीसेट कर सकते हैं। जैसे कभी पंचर लगवाया उसके बाद हवा भरवाई तो आपको रीसेट करना पड़ेगा। तो एक काफ़ी अच्छा फीचर है, because एक अच्छी माइलेज निकालने के लिए गाड़ी से, गाड़ी में रिक्वायर्ड हवा होनी चाहिए जितना कंपनी रिकमेंड करती है। तो अगर मैग्नाइट ये फीचर दे रहा है इतने कम बजट में तो बहुत ही ज़्यादा बेहतरीन है मेरे हिसाब से। Nissan magnite का जो अगला फीचर है वो है इसके रूफ रेल से रिलेटेड। तो इस सेगमेंट में आने वाली केवल Nissan magnite ही एक ऐसी गाड़ी है जिसके अंदर आपको फंक्शनल रूफ रेल मिल जाते हैं। तो यहाँ पर जो है, यहाँ पर आपको जो है फंक्शनल रूफ रेल मिल जाते हैं। मतलब अगर इतना बड़ा बूट होने के बावजूद भी अगर आपको स्पेस कम लगती है गाड़ी के अंदर और आपको कुछ बड़ा सामान ऊपर कैरी करना है तो आराम से 25 से 30 किलो तक जो है आप इसके फंक्शनल रूफ रेल में कैरी कर सकते हैं। तो भाई इस सेगमेंट में केवल यही गाड़ी है जिसके अंदर आपको ये फीचर मिलता है और किसी गाड़ी में इस सेगमेंट की आपको ये फीचर नहीं मिलता है आज की डेट में। बाकी गाड़ियों की तरह ही Nissan magnite में भी आपको यहाँ पर चाइल्ड सेफ्टी लॉक मिल जाता है। तो अगर आप छोटे बच्चों के साथ ड्राइव कर रहे हैं और आप नहीं चाहते कि जो बच्चे हैं वो दरवाज़ा वगैरह खोल पाएँ, तो ऐसे में आप जो है इसके चाइल्ड सेफ्टी लॉक को यहाँ से लॉक कर सकते हैं और उसके बाद जो दरवाज़ा है इस गाड़ी का वो केवल बाहर से ही खोला जा सकता है, अंदर से इस दरवाजे को नहीं खोला जा सकता। तो ये काफ़ी यूज़फुल फीचर रहता है जब आप छोटे बच्चों वगैरह के साथ ड्राइव कर रहे हों गाड़ी के अंदर। तो अब भाई Nissan magnite में इतने ज़्यादा फीचर्स हैं कि शायद ये वीडियो छोटी पड़ जाए और तब भी फीचर्स जो हैं वो कवर ना हो। तो अगर आप इसके और फीचर्स देखना चाहते हैं तो मुझे कमेंट सेक्शन में ज़रूर बताइएगा, मैं इसका एक सेकंड पार्ट ज़रूर बना, बना दूंगा आपके लिए, ताकि आप और ज़्यादा फीचर्स इसके देख पाएँ। तो जो आखिरी फीचर है इस वीडियो का वो है इसके क्रूज कंट्रोल से रिलेटेड। तो भाई साढ़े दस लाख रुपए के अंदर अगर आपको क्रूज कंट्रोल मिल रहा है गाड़ी के अंदर विद सीवीटी ट्रांसमिशन, जो कि अपने में ही एक बेहतरीन टेक्नोलॉजी है विद जापानीज इंजन, तो क्या ही कहने। मतलब आपको एक कंफर्ट रहता है सिटी में गाड़ी को चलाने का। क्रूज कंट्रोल से आपको मतलब जो एक्सेलरेशन से बिल्कुल ही पाँव हटा लेना है, आप क्रूज कंट्रोल को यूज़ करके हाईवे पे, सिटी वगैरह में जहाँ पे भी ट्रैफिक कम रहता है वहाँ पे गाड़ी को ड्राइव कर सकते हैं। एक कांस्टेंट माइलेज आप अचीव कर सकते हैं गाड़ी से। तो ये बहुत ही ज़्यादा वैल्यू फॉर मनी गाड़ी है मेरे हिसाब से। तो अगर आपके पास मतलब बजट है नौ दस लाख रुपए का और आप एक you know mini sub four metre SUV चाह रहे हैं तो डेफिनेटली इस गाड़ी को कंसिडर करें। I would definitely recommend, it's one of the best and refined car जो कि आपको आज के रेट में बहुत ही ज़्यादा एडवांस फीचर्स आपको दे देती है इस गाड़ी की में, में मिल जाते हैं आपको, और बहुत ही वैल्यू फॉर मनी है। फोर स्टार सेफ्टी रेटिंग के साथ आती है, और क्या ही चाहिए यार।
Hey guys, welcome back. तो ये थे कुछ top 20 features of Nissan Magnite. I hope आपको ये वीडियो अच्छी लगी होगी, इंफॉर्मेटिव लगी होगी। तो इस तरह की अगर आप एक और वीडियो देखना चाहते हैं जिसके अंदर आप चाहते हैं कि जो इसके रिमेनिंग फीचर्स हैं जो मैंने इस वीडियो में कवर नहीं करे वो भी मैं कवर करूं, तो मुझे कमेंट सेक्शन में प्लीज़ ज़रूर बताइएगा। I try to make another video on Nissan Magnite top 20 features part 2। तो भाई अगर आपको ये वीडियो अच्छी लगी तो प्लीज़ जाने से पहले एक थम्स अप ज़रूर दे देना and do subscribe my channel for more videos. मिलते हैं अगली वीडियो में। Thank you so much.